हाई आवरीवन वी लॉग आयंका प्रतिभा बर्डे चैनल में आप सभी का बहुत स्वागत है सो मैं आचुकी हूँ घर अभी आज मैंने एक बर्डे इवेंट होस किया और यह मेरा मेकप का है क्यों ना इस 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 इसका रिमॉव करते हूं के मैं आप लोगे के लिए वीडियो बनाूं कुछ खतम हो गया है तो हमारे दादी नानी हमारे मम्मी यों कि दिये जाते वह भी बहुत भी कुल हो ही नहीं सकता है वह मारे इन स्कीन को बिल्कुल केमिकल फ्री रखता है यदि वह हमें को फायदा नहीं देखान दो तो आज मैं करूँगी घर आपको से अपना मेक अप जो आप घर में यूज़ करते हो यह मेरे पास पराशूट का यह यह यूज़ करूंगी एंड जो लोगी स्किन से हम मेकप रिमूव करेंगे बिल्कुल लोगी स्किन बहुत सौस्ट होती है सो आपको मेकप को अपने स्किन से यह देखिया कितना कुछ पूरा कॉर्टन में आगे लेकिन इसका मतलब यह नहीं कि आपका स्किन क्लीन हो गया है अभी भी बहुत सारे प्रोसेस है, हम घरे लिन उसके यूज करेंगे, लेकिन उसमें भी दो तीन प्रोसेस हम अप्लाइ करेंगे, ओके, स्किन तो क्लीन हो गई है, नारिल तेल स्किन के लिए बहुत अच्छा होता है, अब हम फिर से लेंगे न्यू फ्रेश कॉटन, और अभ शेडो होता है, इसको स्लोली आँखों को दीरे से मेकप रिमूव करेंगे, आपकी आँखों के अंदर नहीं जाना चाहिए, इसलिए आपको बहुत ही प्यार से आँखों का मेकप रिमूव करना होगा, देखिए, दोनों में डिफॉटन, आइस काफी क्लीन हो चुकी है, ल इसलिए, अब भी भी स्किन से मेकप भी निकल रहा है, वह तो निकले अभी निकलता ही रहेगा, यह तो कि मेकप पूरी तरह से रिमूव नहीं हुआ है, आपको इसलिए, आइस, आइब्रो, और लिप्स, शबका मैंने ओएल से आपने देखा, स्लोली स्लोली मेकप तो मैं अभी गई और अभी आई फेश वास करते हैं आप उससे अपना फेश वास कर लीजिए जो ऑईल है स्किन में और अभी जो मेकप है वो निकल जाएगा और उसके बात नेक्स प्रोसेस क्या होगी मैं आपको आके बताती हूं तो आज मैं यूज कर रही हूं नीम फेश वास इससे पहले मैंने आपको बताया था रेनू गलो मैं वो भी यूज करती हूं नीम फेश वास है तो मैं भी फेश वास करके आती हूं कि इससे करेंगे हम हल्की-अल्की मसाज मैं कोई भी फेश फॉष यूज करती हूँ अच्छे से मसाज करते हूं इसके लिए लेंगे हम कच्छा दूद यास्ट पका हुआ नहीं होना चाहिए आइम गरम नहीं होना चाहिए कच्छा दूद, एक कॉटन बॉल में लेके और इस तरह से इसको सके पर दीरे-दीरे हम मेकप रिमूव करने की कोशिश करेंगे देखिए, अभी भी हलका-हलका light makeup निकल रहा है इट मीन्स, मेकप रिमूव नहीं हुआ है इस तरह से हम कच्छा दो तो, अपनी स्किन पर अपला है, देखिए अभी भी कितना मेकप निकला है, मैं पहले गलती कर देती थी, मुझे लगता था कि स्किन क्लीन हो गया है, इक मीज ऑप हो गया है, बड़ ऐसा कुछ बनिया, अब आप करेंगे हलके हाथों से, इसे लगा कि मसाच जब हो जाए स्चे विल्कुल मसाज परिए थोड़ थोड़े से पांच मिनेट तक एकलिस को झेल आप को मसाज होने के बाद आपको इसको पांच से दस मिनिट के लिये ड्राइ के लिए छोड दिना क्योंकि हलका सा चिप चिपा पने जो मिल्क होता वोईली होता है तो 5-10 मिनट्स जब इसकिन आपको लगे कि अब ड्राय हो चुकिए तो फिर इसको धीरे दीरे इस तरह से रब करते हुए दूद को हटाने की कोशिश करें और फिर नॉर्मल वाटर से फेश अपना वॉश कर लीजे तो जो मैंने दूद अपनी स्किन पर अपलाई किया था उसके बाद मैंने अपना फेश मॉश कर लिया अब देखें अब पक्का स्किन में कोई मेकप नहीं आप चाहे तो कॉटन से दूद से किसी भी चीज से या ओईल से निकाल के देखेंगे चेक करेंगे आपका कॉटन बिलकुल क्लीन होगा कोई मेकप नहीं है अब यदि आपके पास ताइम है तो एक दो प्रोसेस और वह कर सकते अधर्वाइस आप नाइट में मॉश्राइजर क्लीम लाकर जो भी है और मुझे अपने स्कीन की थोड़ी कोना भी थो मैं यूस कर रही हूं नीम क्रव ठट हमाले किस्कुल फोरफार संप बैसंसे भी हल्लक हल्क हल कि अपनी थूरश में जा घी कि किर अगर आपके पर टाइम नहीं है तो उतना इनफ है बड़ आप अपि जario हो जाएं आपक बहुत टाइम से मैंने स्क्रब नहीं किया था और अगर आपकी स्किन में जराब भी कुछ भी मेकप रह जाता तो इसक्रबर निकाल देता अगर एक दो मिन ठलकी मसाज कर लेता तो वह तो घरेलू स्क्रबर भी बनते वह मैं आपको बाद में नेक्स वीडियो में बताऊंगी तो चलिए स्क्रबर तो हो गया अब मैं यूज करूंगी हिमालया नीम पैक क्योंकि स्क्रबर के बाद आपको पता होगा नीम पैक करना बहुत इंपॉर्टेंट होता है कभी भी स्क्रब करके स्किन को खाली मत छोड़ना तो मैंने अपने पूरे स्किन पर यह हिमालया नीम पैक अप्लाइ कर लिया है आपको घरेलू पैक भी बना सकते हैं बड़ अभी मेरे पास इतना टाइम भी नहीं कि मैं घरेलू पैक बना सकूं अब इसको पांसे दस मिर ड्राइं होने के लिए छोड़ दीजिए तो मैं आ है तो कि मैं अची अब इसको रिमूव करने में भी लगता है अब ही मैं इतना सब को रिशिव सो रहे हूं को इस एक दो प्रोसेस के बाद मिर पास ताइम नहीं होता है चलिए लास्स प्रोसेस है यदि आपके पास मॉस्टराइजर मैं आपको लास्ट वीडियो में बताइ तो फाइनली मेकप रिमूव हो चुका है और नाइट के लिए मेरी स्किन रड़ी हो चुकी है और बिल्कुल हैल्दी छोटा से पिंपल हो गया है मैं इसे बिल्कुल कुछ नहीं करने वाली हूँ अपने आप यह चला जाएगा कभी-कभी आ जाता है तो चलिए इसी के साथ बाइ गुट नाइट लव यू प्लीस डोंट फगेट सब्सक्राइब मैं चैनल लाइक कमेंट शेर अलसो